स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये Wellington Firebirds versus Auckland Aces की टीम के बीच में जो ये Super Smash T20 का चौथा मैच खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच चौबीस दिसंबर सुबह छह बजे से सेलो Basin Reserve Wellington में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं pitch report से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का एक सौ अट्ठावन का रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पेसर्स ज़्यादा अच्छा करते हैं, यानी कि स्पिनर से ज़्यादा विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो टोटल टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के यहाँ पर अभी तक अड़तीस मैच खेले गए हैं, जिसमें से 20 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, 17 बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है, एक मैच टाई रहा है। तो ये रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे टोटल 38 मैच खेले गए हैं उसमें से आप देखोगे तो 12 बार यहाँ पे 150 के बिलो स्कोर रहा है, 14 बार यहाँ पे 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में स्कोर गया है, 8 बार यहाँ पे 170 से एक सौ नवासी के बीच में स्कोर बनाए और 4 बार यहाँ पे 190 के पार भी स्कोर जा चुका है। यानी कि एक अच्छा विकेट रहता है और कोई टीम अगर खुद यहाँ पे खराब ना खेले तो अच्छा खासा स्कोर बनाया जा सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पेस वर्सेस स्पिन के बारे में जाने तो जो लास्ट पांच टी ट्वेंटी के मैच इस वेन्यू पर रहे हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो 48 विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिले हैं, वहीं 24 विकेट स्पिनर को मिले हैं। तो ये रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे जो लास्ट मैच हुआ उसका आप लोग यहाँ पे स्कोर कार्ड भी देख सकते हो। ये लास्ट मैच जो इसी सीरीज का हुआ था, यहाँ पे Wellington की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए काफी तगड़ा स्कोर बनाया, दो सौ चौंतीस बनाए पहले बैटिंग करते हुए पांच विकेट के नुकसान पे बीस ओवर में। और इस मैच को यहाँ पे ओटागो की टीम, तो इस स्कोर को दोस्तों ओटागो की टीम यहाँ पे चेस नहीं कर पाई थी, चेसिंग करते हुए एक सौ साठ बना पाई थी दस विकेट के नुकसान पे सत्रहवें ओवर में। अब इस मैच में आप देखोगे तो पेसर्स को नौ विकेट मिले थे, स्पिनर को पांच मिले थे। तो आप यहाँ पे देख के समझ सकते हो स्पिनर से ज्यादा विकेट यहाँ पे पेसर्स ही पेसर्स को ही मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं Wellington फायरबर्ड्स की टीम के बारे में।
तो दोस्तों Wellington फायर बर्ड्स की टीम अपना यहाँ पे लास्ट मैच जीत के आ रही है और काफी बड़े अंतर से जीत के आ रही है। तो अब हम लोग यहाँ पे Wellington फायर बर्ड्स की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें टिम रॉबिन्सन की, काफी तगड़ी लास्ट मैच में इनकी पारी रही, एक सौ उनतालीस रन की पारी खेली, काफी अच्छी बैटिंग करी थी जिसमें दस छक्के और दस चौके लगाए थे। तो इनका ओवरऑल अगर आप देखोगे चौदह मैच इन्होंने खेले हैं टी ट्वेंटी के इससे पहले, जिसमें एक सौ इक्यासी रन बनाए, चौदह का एवरेज है। ओवरऑल देखोगे एक एवरेज खिलाड़ी है, पर दोस्तों लास्ट मैच में काफी तगड़ा मारा, तो इनको आप लोग लेना चाहो तो अपनी टीम में बिल्कुल लेके चल सकते हो। निक ग्रीनवुड की बात करें, राइटी बैटर है, चौबीस मैच खेले हैं, छह सौ तेईस रन है, अट्ठाईस का एवरेज है, तीन विकेट है। इनका दोस्तों स्टार्ट्स अच्छा है, हालांकि लास्ट मैच में फ्लॉप रहा है, जीरो पर पहली बॉल पर ही यहाँ पे आउट हो गए थे, पर ओवरऑल अच्छा स्टार्ट्स रखते हैं। निक कैली की बात करें, लेफ्टी बैटर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, उनहत्तर मैच में बारह सौ छत्तीस रन है, तेईस का एवरेज है, तीन विकेट है। बॉलिंग से आप लोग ज्यादा उम्मीद मत करना, बॉलिंग कम ही कराते हैं, पर यहाँ पे बैटिंग से आप लोग करके चल सकते हो, बैटिंग से उम्मीद कर सकते हो। लास्ट में अड़तालीस रन की पारी रही थी। मोहम्मद अरसलन अब्बास, इनको जीएल की टीम में ही ट्राई करना। टी ट्वेंटी में अभी सिर्फ तीन मैच खेले हैं जिसमें बत्तीस रन हैं। इन्होंने जो एफसी यानी कि जो डोमेस्टिक टेस्ट मैच होता है उसमें इनका ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है। दस मैच में सात सौ चौदह रन है, उनतालीस का एवरेज है, चार विकेट भी है। वहां पे इन्होंने बॉलिंग भी कराई है, पर यहाँ पे ये बॉलिंग नहीं कराएंगे, प्योर बल्लेबाज के तौर पे ही खेलेंगे। तो इनको आप लोग जीएल की टीम में ही अभी ट्राई करना, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। जेस टस्कॉफ को भी आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हैं। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे टस्कॉफ भी आपके जीएल के ही पिक रहेंगे। नाथन स्मिथ स्मॉल लीग के लिए भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे। टोटल यहाँ पे इनका ओवरऑल देखोगे इकतालीस मैच में दो सौ पचास रन है, ग्यारह का एवरेज है, चवालीस विकेट है। इस सीरीज में यहाँ पे उन्नीस not out की लास्ट मैच में पारी भी खेली, दो विकेट भी लेके गए, तीन ओवर की बॉलिंग कराई और एक अच्छे प्लेयर हैं, अच्छी हिटिंग भी करते हैं, बॉलिंग भी कराते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। सेलियो मक्कल चंद की दोस्तों बात करें, विकेट कीपर बल्लेबाज है, उतने खास प्लेयर है नहीं, तो इनको यहाँ पे स्मॉल लीग में तो नहीं लेना, एक जीएल में ट्राई करना चाहो कर सकते हो। लोगन वन बीक दोस्तों ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट है, चार ओवर देते हैं, अच्छी बल्लेबाजी भी करते हैं, लास्ट मैच में जरूर फ्लॉप हुए पर इनको ड्रॉप मत करना, काफी बेहतरीन खिलाड़ी है। इनका देखोगे एक सौ चवालीस मैच में छह सौ इक्यासी रन, तेरह का एवरेज, एक सौ सैंतीस विकेट। डेथ में भी बॉलिंग कराते हैं, फर्स्ट बॉलिंग में और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। पीटर यंगस बैंड की दोस्तों बात करें, राइटी बैटर है, लेग ब्रेक गुगली बॉलिंग कराते हैं, पैंतीस मैच में उन्यासी रन है, तेरह का एवरेज है, सत्ताईस विकेट है। तो दोस्तों इनका तो इसी तरह से रहता है, जैसे लास्ट में इनका परफॉर्मेंस रहा, तीन विकेट लेके गए, या तो ये दो तीन विकेट इकट्ठे लेके जाएंगे या फिर ये पूरी तरह से फ्लॉप रहेंगे। इस तरह से इनका परफॉर्मेंस रहता है, लास्ट में काफी अच्छा करके आ रहे हैं, तो इनको आप लोग यहाँ पे पिक करके चल सकते हो। बेन सियर्स की, बेन सियर्स दोस्तों आपको इस मैच में खेलते हुए यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि जो यहाँ पे लास्ट मैच में यहाँ पे स्नीडन ये खेले थे तो ये स्क्वाड में नहीं है, तो इनकी जगह पे सीधा सीधा बेन सियर्स स्क्वाड में आ गए हैं, तो यही खेलेंगे। इनका आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 28 मैच खेले, चौंतीस विकेट है। टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं और इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा मकपेकी लास्ट मैच खेले सात, इन्होंने अगर आप इनका ओवरऑल देखोगे सात मैच में सात विकेट है। लास्ट मैच खेले जिसमें चार ओवर की बॉलिंग कराई और तीन विकेट भी लेके गए, तो इनका भी आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। अभी इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे ट्रॉय जॉनसन यही स्क्वाड में और है, बाकी जो आपको नीचे दिख रहा है इनमें से कोई नहीं खेलेगा, तो इन पर ज्यादा ध्यान अभी नहीं देना है। बाकी यहाँ पे ट्रॉय जॉनसन का आप देख सकते हो उनतीस मैच में चार सौ चवालीस रन है, तेईस का एवरेज है, तो इनका आप लोग देख के चल सकते हो। ये स्क्वाड में है, ये खेलते हैं, तो इनका आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी नीचे यहाँ पे कोई खेलेगा नहीं, तो अभी हम लोग यहाँ पे इन पर ध्यान नहीं देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं ऑकलैंड एसेस की टीम के बारे में। तो दोस्तों ऑकलैंड एसेस की टीम की बात करें तो ऑकलैंड एसेस की टीम भी अपना यहाँ पे लास्ट मैच जीत के आ रही है। अब हम लोग यहाँ पे ऑकलैंड एसेस की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग हमें वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें फिन एलन की, टी ट्वेंटी के काफी बेहतरीन खिलाड़ी हैं। टी ट्वेंटी में निन्यानवे मैच अभी तक खेले हैं, दो हजार सात सौ आठ रन है, अट्ठाईस का एवरेज है। लास्ट में छब्बीस रन की पारी रही और ओवरऑल इंपॉर्टेंट रहेंगे। मार्टिन गप्टिल की बात करें दोस्तों, इनके बारे में बताने की जरूरत है नहीं, आप सबको पता है काफी बड़े खिलाड़ी हैं, इकतीस का एवरेज रखते हैं। हालांकि दोस्तों इनका रिसेंट उतना अच्छा नहीं रहा है, पर लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, सैंतालीस रन की पारी रही थी। बिल्कुल आप लोग इनको लेना चाहो बिल्कुल लेके चल सकते हो। सैन सोलिया की बात करें, लेफ्टी बैटर है, राइट और मीडियम बॉलिंग कराते हैं। ओवरऑल देखोगे सत्तावन मैच में आठ सौ तिरानवे रन है, यहाँ पे 21 का एवरेज है, 23 विकेट है। लोग दोस्तों अगर आप डी पे देखोगे तो इनको ड्रॉप कर रहे हैं, पर ओवरऑल ये भी अच्छे ऑलराउंडर है, वन डाउन पे बल्लेबाजी देते हैं, प्लस दो से तीन ओवर की आपको बॉलिंग भी देंगे, तो ये भी एक अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। इनका देखोगे नौ प्लस जीरो विकेट, दो ओवर इनका ये लास्ट मैच का परफॉर्मेंस रहा था, पर ओवरऑल मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। रॉबर्ट और डोनेल की बात करें, अपने टीम के कैप्टन है और टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी हैं, सैंतीस का एवरेज रखते हैं। लास्ट मैच में भी चौवन नॉट आउट की काफी अच्छी पारी खेली। जिम्मी नीसम चार ओवर आपको देंगे, अच्छी बल्लेबाजी देंगे, अच्छे ऑलराउंडर हैं, तो इनके बारे में बताने की जरूरत नहीं, इंपॉर्टेंट रहेंगे और कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। कैम फ्लेचर दोस्तों विकेट कीपिंग में आपके पास सबसे बेस्ट ऑप्शन यही रहने वाले हैं, क्योंकि विकेट कीपिंग में जो खेलेंगे वो सिर्फ दो ही ऑप्शन है, तो यहाँ पे कैम फ्लेचर बेस्ट रहेंगे। ओवरऑल भी देखोगे टी ट्वेंटी में छियानवे मैच में अट्ठारह सौ से ज्यादा रन हैं, चौंतीस का एवरेज है, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, अच्छी हिटिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट मैच में चौबीस बनाए। रियान हरिसन की बात करें, राइट ही बैटर है, राइट मीडियम बॉलिंग कराते हैं। टी ट्वेंटी में कुछ अभी तक किया नहीं है, दो मैच में सात रन है, जीरो विकेट है। जीएल की एक टीम में ट्राई कर लेना, लिस्टे में ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस इनका रहा है, वहां पे इन्होंने बॉलिंग भी कराई है और यहाँ पर भी करा सकते हैं। लास्ट में बॉलिंग नहीं कराई पर लिस्टे में इन्होंने ठीक ठाक किया, तो इनको आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। डेनरू फंस दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं और थोड़ी बहुत ये बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। इनका देखोगे 16 मैच में पैंसठ रन है, 9 का एवरेज है, 15 विकेट है। लास्ट मैच में 3 विकेट निकाल के आ रहे हैं, 4 ओवर की बॉलिंग कराई और 4 ओवर कराते हैं। लुइस डेलपॉट की बात करें, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, 23 मैच में 22 विकेट है, अच्छे स्पिनर हैं, इनको आप लोग जेल में रोटेट कर सकते हो। बाकी लास्ट मैच में 3 ओवर की बॉलिंग कराई, 1 विकेट भी लेके गए। बेन लिस्टर सॉरी तिरपन मैच में छप्पन विकेट, यहाँ पे लास्ट में 3 ओवर की बॉलिंग कराई, 2 विकेट मिले। वैसे दोस्तों ये पूरे 4 ओवर कराते हैं, लास्ट मैच में इनकी टीम ने 17 ओवर में ही मैच जीत लिया था, इस वजह से इनको यहाँ पे 3 ओवर मिले, वरना ये 4 कराते हैं। निकित परेरा ने एक ही मैच टी ट्वेंटी का खेला जो कि लास्ट खेला, जिसमें 2 ओवर की बॉलिंग कराई थी, 1 विकेट भी लेके गए थे, तो इनको आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों इनके अलावा जोक मकेंजी, तो दोस्तों जोक मकंजी ये भी स्क्वाड में, यहाँ पे स्क्वाड में है, ये खेल सकते हैं। इनका आप रिसेंट देख के चल सकते हो, क्योंकि इनका आपको स्टार्ट्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी तक इन्होंने कोई भी टी ट्वेंटी का यहाँ पे मैच नहीं खेला है, इस वजह से आपको यहाँ पे स्टार्ट्स देखने को नहीं मिल रहा है। बाकी जो उन्होंने रिसेंट में जो मैचेस खेले हैं उसका आप लोग यहाँ पे इनका रिसेंट फॉर्म देख के चल सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से अभी मौका मिलेगा नहीं, फिर भी अगर खेलते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब दोस्तों इनके अलावा जो आपको नीचे ये, ये जो प्लेयर दिख रहा है इनमें से कोई नहीं खेलेगा, कोई भी स्क्वाड में नहीं है, तो इन पर अभी हम लोग ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग दोस्तों हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे 36 मैच अभी तक खेले हैं, जिसमें से 14 यहाँ पे Wellington की टीम ने जीते हैं, 19 यहाँ पे ऑकलैंड ने जीते। तो हेड टू हेड में देखोगे तो यहाँ पे ऑकलैंड की टीम थोड़ी सी आगे रही है। 3 मैच इन लोगों के नॉट रिजल्ट भी रहे हैं, तो आप ये चीज भी यहाँ पे देख के चल सकते हो। तो दोस्तों इस मैच के बारे में अब हमने सभी सब कुछ जान लिया। अब हम लोग यहाँ पे अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में कैम फ्लेचर को लिया और आपको यहाँ पे ज्यादा सोचना ही नहीं है, इनको ही लेके चलना है, क्योंकि इनके अलावा जो मकलचन ऑप्शन में है इनकी बैटिंग काफी नीचे आई और टी ट्वेंटी में अभी तक कुछ खास कर भी नहीं पाए हैं, तो इनको नहीं लेना है। बाकी जो आपको ऑप्शन दिख रहा है इनमें से कोई नहीं खेलेगा, तो इन पर ज्यादा ध्यान देना नहीं है। तो यहाँ पे ज्यादा सोचना नहीं है, फ्लेचर बेस्ट है, इनको ही लेके चले। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में दोस्तों बात करें तो यहाँ पे मैंने आर रॉक्स डोनेल को लिया है, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी के टूर्नामेंट पे बैटिंग करते हुए देखेंगे काफी अच्छे प्लेयर है। फिन अलन ओपनिंग करते हैं, अटैकिंग खेलना पसंद करते हैं, टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी है, मैंने यहाँ पे इनको लिया है। निक कैली भी दोस्तों अपनी टीम के मैन बल्लेबाज हैं, इस वजह से मैंने इनको लिया है, अपनी टीम के कैप्टन भी हैं, इंपॉर्टेंट है। बाकी टी रॉबिन्सन दोस्तों लास्ट में जिस तरह की पारी खेल के आ रहे हैं, आप लोग पिक करना चाहो बिल्कुल कर सकते हो। ओवरऑल देखोगे एक एवरेज खिलाड़ी है, पर लास्ट में काफी अच्छा किया। मार्टिन गप्टिल के बारे में बताने की जरूरत है नहीं, बड़े बल्लेबाज है, मैं फिलहाल के लिए नहीं ले पाया हूं, आप लोग लेना चाहो बिल्कुल लेके जा सकते हो। इनके अभी मैं आपको आगे बता भी दूंगा कि इनके जगह किस प्लेयर के जगह पे आप इनको ले सकते हो। मार्क चपमान स्क्वाड में नहीं है, ग्रीनवुड यहाँ पे आपको खेलते हुए देखेंगे लास्ट में फ्लॉप रहे, पर टी ट्वेंटी में अच्छा स्टार्ट रखते हैं, पिक कर सकते हो। अब्बास यहाँ पे उतने अच्छे भी टी ट्वेंटी में नहीं रहेंगे, क्योंकि टी ट्वेंटी में अभी ज्यादा इन्होंने खेला नहीं है, जीएल में ही ट्राई करना। बाकी दोस्तों टी जॉनसन अगर ये प्लेयर खेल जाता है तो इसको आप लोग यहाँ पे स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, अच्छे हिटर हैं, टू डाउन पे बैटिंग करने आते हैं, पर मेरे हिसाब से अभी शायद मौका नहीं मिलेगा। सॉरी दोस्तों, बाकी यहाँ पे दोस्तों टी जॉनसन खेल जाते हैं तो ये एक अच्छे प्लेयर है, इनको हम लोग ट्राई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे नीचे जो आपको दिख रहा है इनमें से कोई नहीं खेलेगा तो इन पर ज्यादा ध्यान नहीं देना है। तो फिलहाल मैंने यहाँ पे इन तीनों को लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन में आप देखोगे मैंने यहाँ पे पांच ऑलराउंडर्स लिए हैं। यहाँ पे मैंने जिम्मी नीशम को लिया है, नाथन स्मिथ को लिया है, पी यंगस बैंड को लिया है, इनके अलावा लोगन वन बीक को लिया है, सोलिया को लिया है। तो ये पांच यहाँ पे ऑलराउंडर्स मैंने लिया। अब आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप लोग यहाँ पे सोलिया की जगह पर अगर आप लोग सेफ जाना चाहो तो यहाँ पे मार्टिन गप्टिल के साथ, सॉरी यहाँ पे मार्टिन गप्टिल के साथ जा सकते हो। तो ये चेंज आप लोग कर सकते हो, मैं भी कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे सोलिया को ही लिया है क्योंकि वन डाउन पे बैटिंग देंगे प्लस दो से तीन ओवर की बॉलिंग कराएंगे, अच्छे ऑलराउंडर है, इस वजह से मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए इनको ही पिक किया है। पर हो सकता है मैं आफ्टर टॉस मार्टिन गप्टिल को भी लेके जाऊं, पर किस प्लेयर की जगह लूंगा वो आपको टॉस के बाद ही पता चलेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे नीचे बात करें तो नीचे इनमें से यहाँ पे कोई नहीं खेलेगा तो इन पर ज्यादा ध्यान नहीं नहीं देना है। टस्कॉफ और हरिसन ये लोग भी स्क्वाड में नहीं है तो नहीं खेलेंगे। सॉरी दोस्तों मैं यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। तो यहाँ पे टस्कॉफ और हरिसन दोनों स्क्वाड में है, पर दोनों ने अभी तक कुछ खास किया नहीं है, ज्यादा टी ट्वेंटी खेला नहीं है, तो इनको यहाँ पे स्मॉल लीग में नहीं लेना है। आप लोग एक जीएल की टीम में रोटेट करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के लिए उतने अच्छे ऑप्शन ये लोग नहीं रहेंगे। बाकी यहाँ पे नीचे नहीं कोई खेलने वाला। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने फिलहाल के लिए पांच ऑलराउंडर्स को लिया है। बॉलिंग सेक्शन में आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने बी लिस्टर को लिया है। इनके अलावा आप नीचे यहाँ पे देखोगे तो सॉरी यहाँ पे ओ न्यूटन नहीं, मैंने यहाँ पे बी सीयर्स इन प्लेयर को यहाँ पे मैंने पिक किया है, इन दोनों बॉलर्स को लिया है। अब इनके अलावा अदर ऑप्शन की बात करें तो डी फंस फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं और एक अच्छे प्लेयर है, थोड़ी बहुत ये बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। तो अगर ऑकलैंड की टीम पहले बॉलिंग कराए तो फिर हम लोग यहाँ पे इन दोनों के साथ भी जा सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में बॉलिंग कराते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। बाकी दोस्तों मकपे के लास्ट मैच में ठीक ठाक बॉलिंग करके आ रहे हैं, इनको पिक करना चाहो आप कर सकते हो, ठीक ठाक प्लेयर है। स्नीडन नहीं खेलेंगे, स्क्वाड में नहीं है। डेलपोर्ट को आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी फर्ग्यूसन मिलने ये लोग स्क्वाड में नहीं है। परेरा ने अभी एक ही मैच खेला, जीएल में ही ट्राई करना, और लास्ट मैच में सिर्फ दो ही ओवर की इनको बॉलिंग मिली। बीस ईयर्स दोस्तों एक विकेट टेकर बॉलर है, फर्स्ट बॉलिंग में आपको डेथ में भी देखेंगे, इंपॉर्टेंट है। ओली न्यूटन यहाँ पे स्क्वाड में है नहीं, बाकी यहाँ पे कोई स्क्वाड में नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे सीयर्स को ही लिया है। बाकी मैंने आपको बता ही दिया, अगर यहाँ पे ऑकलैंड की टीम पहले बॉलिंग करे तो फिर हम लोग इन दोनों के साथ भी जा सकते हैं। हालांकि न्यूटन भी यहाँ पे सॉरी सीयर्स भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग यहाँ पे इन तीनों को भी लेके चल सकते हैं। अब मैं फंड्स को किसकी जगह लूंगा, अगर ऑकलैंड की टीम बॉलिंग करेगी तो वो आपको टॉस के बाद पता लग ही जाएगा। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे सीयर्स को ही लिया है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी जिम्मी नीसम को दिया जो कि चार ओवर भी देंगे, अच्छी खासी बल्लेबाजी भी करते हैं, तो कैप्टन मैंने यहाँ पे इनको किया है। वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे लोगन वन बीक को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन सीवीसी के रहेंगे वो यहाँ पे दोस्तों फिन अल्लर रहेंगे, और थोड़ा सा अलग जाना चाहो तो सोलिया भी कोई खराब ऑप्शन नहीं है। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन सीवीसी कराएंगे, आप लोग जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।